मंच पर उपस्तित हम सारे लोग के अविभावत कलगत्ता में कलगत्ता मिस्टर कॉर्परोशन में मीरा दी दी और बीच में यहां के जो नेतागर उपस्तित हैं प्रियंका यह हुई थी कामिनी जी यहां से कैंडिडेट है पिछले करिक दस-पंद्रा दिन से कलकत्ता के विभिन गलियों में घूनने का मौका मिला और जिधर भी गया एक बोट मुझे हर तरफ दिखाई दे रहा है मेयर के बोलो टॉक्तू मेयर और मानने फिरहाद हाकिन की जो हमारे टैनिलेट को बिधवा बराने की धब्की देकर गए है उनका चेहरा नजर आ रहा है यह फोन नम्मर दिया हुआ है हर जगा जिधर भी जाए पूरे कलकत्ता में जिधर भी जाए तॉक्तू मेयर क्या है कि टॉक्तू फिराध कि मैंने कुछ लोगों से पूछा करता वह होता क्या है टॉक्तू मेयर का मतलब क्या है कुझे समझौज हो ख़ता है चैनलों ने तीबी में देखें क्या हो रहा है टॉक्तू तो लोग कोई कह रहा है कि मेरे घर के सामने पानी जमा है को कर रहा है को इसका करवा को तो मैंने अपने बंदू से तूचा कि भाई यह सारा काम को करते हैं किसी के सामने पानी जमा है किसी का नाली नाली बना है करना ली इसके लिए मेर को भूलेंगे वां तो मेर को तो पिर कांस लर को क्या बोलेंगे बोना एक Glacal चेंग यह थे लिद्क करना है तो फॉर स्पाइट कितना लगेगा वह काउंसलर को बोलो और काउंसलर फिर जाके मेर से बात कर लगा यह सिस्टेम इन्हों ने बराकर रखाए कि इतनी तस्वीर लगाई है आपके पुरे कगता में मुझे तो कगता पिछले 15 दिन घूंकर मुझे लग रहा है कि वो राजी की मुखमंत्री से अपने आपको बड़ा नेता सकते हैं जीदी की भी इतनी तस्वीर नहीं है मैंने तो सुना मन ही मन वो अपने आपको गुपु मुखमंत्री भी कहते हैं वो कहते हैं मैं डबूडी चिप में इसका लूपा कालता है पूरे कंगत्ता में यह जो होडिंग है जो लगा हुआ है यह तो कॉर्परेसर का होडिंग है यह जदी इसका प्रेयोग जदी ब्यावसाई ग्रूप से किया जाता तो कम से कंग 5-10 करो रुपया को और पर सताया हुआ है और उस 10 करो रुपय से लोगों के स्टाइट नहीं लेकिन यह 5-10 करो रुपया नगर नहीं गपका आपके अपने पचार के लिए लगा दिया उनकी एक भी तस्वीर में ने कलगता में नहीं देखी इन सारे लोगों से ज़्यादा मुहत्कुन आप हैं आपका मुस्कुराता हुआ चेहरा डॉक्टों में अंकुने कलगता में क्यों है आपने जनरल नावक की द्विरकर नहीं लगाई और बंगाल में की बहुँ इस इलाखे की बहुँ उसे आप बिद्वा बना देगे पाकिस्तान से जो लोग आए हैं अब यूदiegen की अपक्राँ पचाशा से बंगाल की सेवा कर रहे हैं बंगाल की मिट्भी को अपने मिट्भी बना लिया राजस्तान से जो लोग आकर यहां पर उसाइब कर रहे हैं, हर्याना से 50 साल पहले से आकर जो लोग पर उसाइब कर रहे हैं, उनकी पत्नी को आप कहते हैं बिध्वा बना देंगे, राजस्तान से आए हुए लोगों की पत्नी बिध्वा बन जाएगे, बिहार से आए हुए लेकिन साइद उन्होंने उन्हें भी धंकाया कि जदि मुझे नहीं जया गया थी कि तो मैं दुसरा खेला कर दूँगा और इसमें को है इसको नहीं कि इस बार पीज़े उन्हें को गतार किस्ता बराने का जो मार कह चुगे हैं वह सब्सक्राइब करने के लिए भारती चंटा कारे की इस वार्ट के जो लोग है वो तो भाजबा को भूट देंगे कि आपको आप सोचने की जुरूत है आप किसको समर्थन कर रहे हैं आपका समर्थन लेकर आंततों गत्वा कौन सत्ता पर मैठने वारा है कौन सत्ता सुख भोगने वारा है किस दर्शन को यहां पर मजबूत किया जा रहा है यह चुनाव भले ही एक कांस्लिर का चुनाव हो लेकिन इस चुनाव में जन्तACHं जो मतदान करेगी उसका इंपेक्ट क्या होगा रहा हमारे देश पर उसका इंपेक्ट क्या होगा कांगकना पर यह थोड़ा सोचने की जब्रत है 40 साल 30 साल किसी ने प्रस değil कि SHEE ने प्रस नहीं किया कि मैंने देखा इस वाइनों ँख और अब है कभी ऐसा नहीं होता चट फूजा में लोग लोग करते हैं BENGAL की जो संक्रिती हैừ छट फूजा के समय BENGLAきた ही हिंदी बाती शालिब साल लोग Issue आप दिलकर चटपूजा मैं जहां रहता हूं तो नेरे खान के बंगाल में बंगली हैं आप जानते हैं बंगाली फैमली बिना मचली काई किसी दी नहीं रजिकती है लेकी नेरे खान में बंगाली को लड़ता दे तो नहें नेमरे उर्णकीपई है लेकी इस संसक्रouse किसी को आप बदल लेना चाहते हैं चट फुजा को लेकर बांगला फुक्षो नाम के एक संजखन के द्वारा कितना गरण किया गया यहां के लोगों ने देखा और अब तक आप तिर्मून कॉंग्रेस के बुन्बों को लेकर भाजपा के कारे करता हूं के बारे में गलत संदों का अप्रयोग कर रहे थे लेकिन इस बार आपने भार्ती जंदा पार्टी के साथ साथ 8 माईया से भी लड़ाई ले लिए और हम भले ठमा कर दें लेकिन छाट मां से लड़ने का परिनाम बंगाल के साथ साथ देश के बहुत से लोगों ने देखा है आपको भी आने वाले दिनों में देखना पड़ से लोग भी खड़े रहते हैं और मां कर ठ्रिक हुआ खाते है чи सारे लिए टालीजा पुरानी कितनी भी बंगला फिल्में आप देखिए कोई भी बंगला सिनिमा हो उसमें आपको एक दो हिंदी चल्ट जरूर नहीं किया बंगुत भासी हिंदी भासी में नहीं किया पुर्च सबसकी क्यानि भी बंगला नूघ भी बंगला सवाहन को अधेए लुए रिक और खपतर नाक बात ने हम लोगने कुछ दित 코ное कि दूसरे राजिस जो लोग आए हैं यहां पर जिदी नौकरी चाहिए तो आपको बंगला सीखना पड़ेगा बंगला ना जाले चाकरी पावेड़ा अच्छी बात है हम ही बंगला सीखना चाहते हैं लेगे हम प्रस्न करते हैं इस तरकार से कि किसने कहा था क्लास 5 से हम से तकला को क्यों होटा दिया हम तो बंगला सीखना चाहते हैं हिंदी भक्सी लोग यहां तो बंगला सीखना चाहते हैं लेकिन क्यों नौकरी के लिए नहीं हम बंगला सीखना चाहते हैं क्योंकि हम रभींदरा को समझना चाहते हैं हम बंगला सीखना चाहते हैं क्योंकि हम पाते हैं को समझना चाहते हैं और इसलिए हम आपका भीख लेने के लिए यह बंग फुमी है और मैं एक और बात करता हूं दूसरी भासा में हम बात करते हैं इसलिए आप हमें बंगाली नहीं कहेंगे यह नहीं हो कहँत ही कि हमारा यह मनड़ा है किस मेर सिब्दॉन करते हैं और में बंगालीस हैं हम हिंदी करना जिए यह बहुत कथरनाक इसी अफ्टिछी कैंदी पाकिस्तान से दिवाएं उनका स्वागत हैं बांग्यादेस से गुस्वेठीये आएं उनका स्वागत है लेकिन विहार से उतर परदेस से मत्य परदेश से राजिस्तान से हरियाना से जिद스 рядом यहाँ आते हैं तो बाहर गे looked at the autism is की विस्तिति है इस देश के होकर भी हम पराये हो गए और दूस्रे देश के लोग आपकी अपने हो गए यह संस्कृति नहीं चेसे हमारा असंविधार इसकी अनुमती नहीं देता है और इस तारी चीजों के खिलाप आपको आवाज उठानी है आने वाले दिनों में केवल एक यह नगर निगंता चुनाव नहीं है केवले काउंसलर का चुनाव नहीं है इस चुनाव के मतल से आपको इस बात का निन्हें लेना है कि यह संस्कृती यह 40-50-60-60 साल की जो हमारे धरोवर एक साथ सारे धर्म के लोग सारे भासा के साथ लोग बंगार में मिल कर रहते थे उसको जो तोड़ने का प्रयास किया जा रहा है उसे आप बचा पाएंगे कि नहीं आज कहा जा रहा है कि आप दूसरी भासा जानते हैं दूसरी भासा में बात करते हैं इसलिए आप को सवरकारी नौकरी नहीं मिलेगी आज जनी आप चुप रहें तो कल कहा जाएगा आप पुकान वी यह नहीं लगा सकते, कम पैसा में दे के चले जाएए, चिसरे जिन कहा जाएगा आप दूसरी बहसा में बात करते हैं, इसलिए आप्रचाद नहीं तो पहले दिन, पहले ही दिन, इसके खिलाब में आपको आवाद उठाना जोगी है आज जदी आपने प्रतिबाद नहीं किया आज जदी आप सोचते रहे किया रहे कावणी जी खड़ी हुई है हमारा क्या लेना देना ऐसा नहीं है आज कावणी जी के मांदम से ही आपको प्रकर होकर मजबूती के साथ मिना देता है और ऐसे एक दो लोग यहां पर आमर्यादित बाते कहके चले जते हैं कि कार्या इतिल्य द्याइक um पूंगना पड़ेगा मैं आपको कहता हूं पॉबीदा मैं आपसे कहना चाहता हूं एक कामनी थी वारी क्या जरूरत पढ़ीं तो सेक्रों हजारों महिलाए साधा साधी पहनने के लिए तैयार है लेकिन कलगत्ता को मिनी पाकिस्तान हम नहीं बने देगे बंग्लादस नहीं के लिए किसी इतने भी साधा साधी पाहना जाए हमारी माता हुझा है हमारी माता है पती का खून हो गया उसके बाद भी बेटे को आगे कर देती थी अंग्रेजियों से लिए कि हा मेरी मां किसी दूर चली गई लेकिन मेरे आचल का दूद मैंने जिसे बच्चे का पिलाया है अभी ये मेरे घर में है ये भी जाकर अंग्रेलियों से लड़ेगा ये ऐसी बीस हमारी महिला है उन महिलाओं को आप विद्वा होने का डर दिखाएं ये आपको सोभा नहीं देता मुझे उम्मीद है कि आने वाले दूर माप अपने अंदर सुखाग आई चोकी और भी बहुत से बाते कहनी थी लेकिन इसके बाद पाटी का अदेश एक दूसरे बाट में भी जा रहा है कि और एक बात कहसे आपकर आपसे बिदा लेना चाहूंगा इस बंदाल में हम लोग कच्छा एक ग्यार कि बेगर नाम की आठ पक्तियां को पढ़नी पढ़ती थी और उस कंटा में कभी क्या कहता है वही बात आप से गया क्या मैं भीदा लेना चाहूंगा आपने आपने से बहुत से लोगों ने पढ़ा हूए उसमें कहता है कभी कि मैं एक दिखारी मैं एक दिखारी एक दिन भ से जा रहा था अचानक मैंने देखा अचानक मैंने देखा कि गाप के रास्ते से मैं जा रहा हूँ उसी एक सोने के रख पर बैठ कर एक राजा आ रहा है सोने के रख पर बैठ कर एक राजा आ रहा है भीकारी कहता है कि मैं वहां खड़ा होगा और वह सोने का रख जो मेरे न दी आया तो मैं देखता हूं सोने के रफ़्ण कोई नहीं सारे राजाओं के राजार सारे देवताओं के देउता सुरें भगवान बैठे हुए विखारी कहता है कि सोने के रफपस् hooks भगवान आगे और मैं जहां खड़ा था वही पिर हो रातीब कर दुका मुस्कुरा रहे हैं अचानक मुस्कुराते हुए भगवान नीचे उतरते हैं विखाली कहता है कि मेरी तो मैं समझ नहीं पारा था मैं क्या करूँ आज भगवान से भेटो गई भगवान आए भी और सोने के रख मनाए और जहां मैं ख़ड़ा हूँ यही पर आ गए और सोने क भगवान से भेटो गया अचानक जब इतारी सोत रहा था गया भगवान मुस्के पुछे कि बहुत बच्चा तुझे क्या चाहिए और मैं कहूंगा भगवान मुझे मेरी गरीवी सवाप करो अचानक भगवान ने भिखाली के सामने अपना हाथ पहला दिया और कहा भाई मैंने सुचकता भगवान की बहुत बच्च निए लेकि भगवान एक भी आधि के सामने हाथ पहला रहे हैं और वह मुस्या माग रहा है कि मैं कुछ दू भीकारी कहता है कि अल्भे मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ भिखारी ने क्या किया किया टेगवर की क उसमय लेकर चला निकालते हैं और भगवान के हाथों में देदेता है भगवान वो चाबल का दाना। चले जाते हैं विकारी कहता है कि मेरा मन दुखी हो गया मैंने सोचा था कि आज भगवाल से भेट हो गई अब मेरी गरीबी स्वाफ हो जाएगी अब मुझे भीग नहीं मांगना पड़ेगा लेकिन ये का आज भगवाल से भेट हुई उसके बाद भगवाल उल्टे हंसे ही च चिंद्गी में कभी अच्छे दिन नहीं आएंगे क्योंकि आई भगवाल से भेट हुई वह भी उन्टा हमी से चावल गादाना लेकर चले गए और बहुत तुखी मन से बिखारी अपने घर जाकर सारा जब भीक में चावल मांग के लाया है उसको अपनी घर के फर्स पर ख देश को सारे दुनिया में रहता किया यह बॉबी हाकिन रही है नहीं दोर अभी द्राग वह कहते हैं बिकारी कहता है मेरी आख्ये फटी की पटी रह गई क्योंकि वह जो चावल का घे था उसमें सूने का चावल था एक सूने का चावल था यानि भगवान को जो भीक के क्यों नहीं हुआ कि भारती जंता पाटी इस वर में बिस्वास करती है और इस वर की सूच को लेकर वह आपके पास आई है जदी समर्थन करना है तो कंजूसी मत कीजिए एक चावल का दाना मत दीजिए देना है तो जोला धाल के देदीजिए सुना बनाकर भारती जंता पाटी इस लाठी गलोगा देगी कामने थीवारी सुना बनाकर इशिलाथी गलोगा देगी इस लाठी अनको तो भादा करते हुए आपसे पिता लेना चाहूँगा बंदे मातरम भारत मातमी है